हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम क्लास 10 साइंस का chapter number 2 acid bases and salt शुरू करने जा रहे हैं। ये चैप्टर आपका कुछ 3 या 4 पार्ट्स में कंप्लीट होगा। आज हमारा पार्ट 1 है जिसमें हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन और इंडिकेटर्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स आप देखें, अगर हम कॉमन लैंग्वेज में बात करें एसिड्स का मतलब क्या होता है, तो एसिड्स देखो ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो टेस्ट में मतलब स्वाद में खट्टे होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, एसिड्स। वहीं अगर हम बात करें बेस क्या होते हैं, तो बेस वो सब्सटेंस होते हैं जो स्वाद में कैसे होते हैं, बिटर यानी कि कड़वे होते हैं। लेकिन हमारे पास कोई भी चीज अगर हो, मान लीजिए हम लैब में जाते हैं और वहां पर बहुत सारे एसिड और बेस रखे हुए हैं, हम उनको हर एक चीज को टेस्ट करके नहीं देख सकते क्योंकि हमारे लिए बहुत ज्यादा डेंजरस होते हैं, है ना। अगर हम इनको हर एक को टेस्ट करके देखेंगे तो हमारी जान भी जा सकती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम कुछ इंडिकेटर्स का सहारा लेते हैं। अब ये इंडिकेटर्स क्या होते हैं? इंडिकेटर्स देखो ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो एसिड और बेस का पता लगाते हैं, एसिड और बेस को इंडिकेट करते हैं अपने अंदर कुछ कलर को चेंज करके। तो कैसे ये होता है, चलिए अब देखते हैं। तो मेनली 3 तरह के इंडिकेटर्स होते हैं, litmus, methyl orange and phenolphthalein. तो तीनों को हम बारी बारी से पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, इस चैनल पर चैप्टर नंबर 1 की वीडियोस पहले डाली जा चुकी हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो उसको जरूर आप देख लें। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो आप उसको लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करके आप ये जरूर बताएं मुझे कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये टॉपिक आपको कैसा समझ में आया। हम बात करते हैं अब लिटमस पेपर की। तो देखो स्टूडेंट्स याद रखेंगे, लिटमस पेपर क्या होता है, एक पेपर की स्ट्रिप होती है, जैसे आपको ये दिखाई दे रही होगी। एक होता है ब्लू लिटमस पेपर और एक होता है रेड लिटमस पेपर। इनकी जो स्ट्रिप होती है वो भी कुछ इसी तरीके की होती है। तो ब्लू लिटमस पेपर में क्या होता है कि जो अगर हम इस ब्लू लिटमस पेपर के ऊपर ये जो आपको दिखाई दे रहा है, अगर हम 2-4 बूंदे एसिड की डालेंगे ना तो ये रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। ये बात याद रखने वाली है। यानी ब्लू लिटमस पेपर पर अगर हम एसिड डालें तो वो रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं अगर हम रेड लिटमस पेपर पर बेस डालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, ब्लू। यानी कि मान लीजिए आपको बीकर में एक केमिकल दिया हुआ है और आपके पास एक ब्लू लिटमस पेपर है, आपने उस केमिकल को इस ब्लू लिटमस पेपर के ऊपर डाला, अगर देखो कुछ भी अगर नहीं हुआ तो हम कह सकते हैं कि भाई क्या है, वो एसिड ही है। सॉरी, हाँ, अगर हमने उसके ऊपर क्या करा, ब्लू लिटमस पेपर के ऊपर अगर हमने उसको डाला और अगर कुछ भी चेंज नहीं हुआ, हम कह सकते हैं क्या है, वो बेस है। और अगर जब हमने उस लिक्विड को इस ब्लू लिटमस पेपर के ऊपर डाला और उसका कलर चेंज हो गया रेड में, तो हम क्या बोलते हैं कि वो हमने जो डाला है वो क्या हो सकता है, एसिड हो सकता है, क्योंकि एसिड डालने पर ब्लू कलर चेंज हो जाएगा किसमें, रेड में। सेम यही किसमें होगा, हमारा रेड लिटमस पेपर में होगा। लिटमस एक्चुअली में देखिए होता क्या है, ये एक नेचुरल इंडिकेटर है। लिटमस सॉल्यूशन एक पर्पल कलर की डाई होती है जो एक्सट्रैक्ट की जाती है लाइकेन से। लाइकेन आप जानते हैं एक प्लांट होता है belonging to the division Thallophyta. When litmus solution is neither acidic nor basic, जब लिटमस का जो सॉल्यूशन होता है ना तो वो एसिडिक होता है ना बेसिक होता है, तब उसका कलर क्या होता है, पर्पल होता है। ठीक है, एसिडिक सॉल्यूशन में वो रेड हो जाता है और ब्लू हो जाता है किसमें, हमारा वो बेसिक सॉल्यूशन में। खैर, आपके याद रखने वाली बात बस इतनी सी है, ये 2 पॉइंट की, एसिड जो है वो ब्लू लिटमस के ऊपर जब हम डालेंगे तो वो रेड में कन्वर्ट हो जाएगा और बेस को जब हम रेड लिटमस के ऊपर डालेंगे तो वो ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा।
इसके बाद हम देखते हैं स्टूडेंट्स मिथाइल ऑरेंज। देखो नाम से समझ में आ रहा है मिथाइल ऑरेंज क्या होता है, ऑरेंज कलर का एक लिक्विड होता है, ठीक है ना। तो अगर हम इस मिथाइल ऑरेंज में एसिड डालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, कलर उसका रेड हो जाएगा, ठीक है। मिथाइल ऑरेंज में अगर हम क्या करते हैं, एसिड डालते हैं तो कलर क्या हो जाएगा, रेड। और वहीं अगर उसमें हम बेस डालेंगे तो उसका कलर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, येलो हो जाएगा। तो ये कलर्स नेम आपने जरूर याद रखने हैं। फिनोप्थिलिन भी एक तरह का लिक्विड होता है। अगर आप इसमें क्या करते हो, एसिड डालते हो, अच्छा नॉर्मली इसका ये कैसा होता है हमारा, कलरलेस होता है। कैसा होगा ये, कलरलेस, ठीक है ना। तो अगर हम एसिड डालेंगे इसके ऊपर तब भी ये कलरलेस रहेगा, यानी कि हम लिख देंगे एसिड डालने पर इसमें कोई भी चेंज नहीं होता। वहीं अगर हम इसमें बेस डालेंगे स्टूडेंट्स तो इसका आपने कलर याद रखना है, कैसा कलर हो जाएगा इसका, पिंक कलर हो जाएगा, ठीक। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा हमारे जो बेसिक जो इंडिकेटर्स होते हैं लिटमस, मिथाइल ऑरेंज और फिनोप्थिलिन, वो कैसे होते हैं। अच्छा आपको मैं बता दूं, इंडिकेटर्स और दो तरह के होते हैं, मतलब इनको अगर हम क्लासिफाई करें तो दो तरीकों से कर सकते हैं। एक होते हैं हमारे नेचुरल और एक होते हैं हमारे कैसे, सिंथेटिक। अभी जो मैंने बताया आपको लिटमस, चाहे वो ब्लू लिटमस हो चाहे रेड लिटमस हो, ये तो होता है हमारा नेचुरल। वही नेचुरल में एक और आता है, कौन सा, टर्मरिक, अभी हम आगे पढ़ेंगे उसको, ठीक है। और सिंथेटिक में ये दो आ जाते हैं, एक तो मिथाइल ऑरेंज और एक कौन सा आ गया हमारा फिनोप्थिलिन। चलिए तो टर्मरिक के बारे में हम बात करेंगे। टर्मरिक एक नेचुरल इंडिकेटर है, हल्दी यानी कि इसमें एक येलो कलर की डाई होती है, येलो कलर होता है। और याद रखेंगे ये बस बेस को पहचानने में मदद करता है, एसिड को नहीं, ठीक है ना। जैसे ही इसके ऊपर अगर हम बेस डालेंगे तो ये रेड हो जाएगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर बताऊं, मान लीजिए आपके कोई सफेद कपड़े हैं और उस सफेद कपड़े के ऊपर आप कोई सब्जी अगर गिरा देते हो या सब्जी गिर जाती है, उसमें हल्दी होती है, जैसे ही आप उसके ऊपर साबुन रगड़ोगे आप देखेंगे थोड़ा रेडिश कलर हो जाता है, क्योंकि साबुन क्या होता है अपने आप में बेस होता है, ठीक है ना। तो अगर हम बेस डालेंगे इसके ऊपर तो वो कैसा कलर हो जाएगा, रेडिश कलर का हो जाएगा। इसी तरीके से नेचुरल इंडिकेटर में स्टूडेंट्स एक और आती है जिसको हम बोलते हैं रेड कैबेज, मतलब लाल पत्ता गोभी। इसमें क्या होता है, रेड कैबेज एक्सट्रैक्ट, जो हम कैबेज लीव, जो पत्ता गोभी की जो पत्तियां होती है उससे निकालते हैं, ये एक नेचुरल इंडिकेटर है, यह रेड कलर में होता है। Red cabbage extract remains red in acidic solution but turns green on adding to the basic solution. ये बात आपके लिए याद रखने वाली है। तो अगर आप क्या करेंगे, एसिडिक सॉल्यूशन में इसको डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये रेड रहेंगी, लेकिन बेसिक सॉल्यूशन में डालने पर इनका कलर क्या हो जाएगा, ग्रीन। तो यानी कि अगर कलर वगैरह चेंज हो रहा है तो हमें एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि वो एसिड है या बेस है। इसके अलावा कुछ जो फ्लावर्स होते हैं उनके पेटल्स, मतलब जो कलरफुल पत्तियां होती हैं उनको भी हम यूज कर सकते हैं, जैसे हाइड्रेंजिया, पेटूनिया और geranium. It change the color in the presence of acid or base and also act as indicator. जैसे flowers of hydrangea plants are usually blue which turns pink in the presence of a base. तो बेस में इनकी कलर क्या हो जाता है, लीव्स का कलर चेंज हो जाता है। मेन आपने वैसे टर्मरिक तक याद रख सकते हैं, थोड़ा बहुत रेड कैबेज, इससे ज्यादा आप लोगों को एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है, काफी है आपके लिए इतना। चलिए नेक्स्ट अब हम बढ़ते हैं आगे। स्टूडेंट्स एक तरह के इंडिकेटर्स और होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। तो देखो अभी जो हमने पहले पढ़े इंडिकेटर्स उसमें तो क्या था, हम उनकी कलर देखकर हमें पता लग पाता था कि भाई ये एसिड है या बेस है। मतलब अगर कलर चेंज हो रहा है तो हम बता देते थे कि हाँ भाई एसिड है या ये बेस है। जबकि ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स में स्टूडेंट्स क्या होता है, हमें स्मेल से पता चलता है, ठीक है ना। ऑल्फैक्टरी मतलब smell. Those substance whose smell or odor changes in acidic or basic solution are called olfactory indicators। यानी कि अगर एसिडिक और बेसिक सॉल्यूशन में इनकी स्मेल चेंज हो जाती है तो उसको हम क्या बोल देंगे, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स कह देंगे। अब जैसे ऑनियन होता है यानी कि प्याज, सब जानते हैं प्याज की एक विशेष क्या होती है, एक स्मेल होती है, ठीक है ना। आपने क्या करना है, मैं एक एग्जांपल आपको बता देता हूँ। जैसे आपने एक रुमाल लेना है और उस रुमाल में आपने कुछ कटे हुए प्याज आपने डाल देने हैं। कटे हुए प्याज डालने के बाद आपने उसको कुछ घंटों के लिए आपने उसे क्या रख देना है, अपने फ्रिज में रख देना है। फ्रिज में रखने के बाद आपने प्याज हटा लेने हैं, फेंक देने हैं। अब ये जो रुमाल है हमारा, जो ये कपड़ा जो आपने लिया था, ये एक ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स की तरह काम करेगा, ठीक है ना। आप देखेंगे उसको जब स्मेल करेंगे तो उसमें तो प्याज की स्मेल आ रही होगी। अब जब आप उसके ऊपर कोई बेस डालते हो, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड आपने उसमें डाला, चॉप्ड ऑनियंस में या उस रुमाल में आपने डाला, तो हमें क्या होगा, प्याज की जो स्मेल आ रही थी अब वो नहीं आएगी, वो गायब हो जाएगी। और जब हम एसिडिक सॉल्यूशन डालेंगे तो उससे क्या होगा, प्याज की जो स्मेल है, ऑनियन की जो स्मेल है, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यानी कि हमें पता चल जाएगा कि भाई अब हमने एसिड डाला है या अब हमने बेस डाला है। तो हम इस तरह से एसिड और बेस के बारे में पता लगा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज की हमारी ये जो वीडियो थी, शॉर्ट वीडियो थी, इसमें हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा है और इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ा है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके आप मुझे जरूर बताएं, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर करें। चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.